हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Naresh Algunde और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को प्रेस कर दे ताकि हमारे सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने इंटीग्रल ऑफ the form में टाइप वन देखी है, जिसमें इंटीग्रैंड में अगर न्यूमरेटर वन और डिनोमिनेटर में अगर साइन स्क्वायर एक्स या फिर कॉस स्क्वायर एक्स या फिर दोनों टर्म अगर प्रेजेंट हो तो उस टाइप के इंटीग्रैंड का integration किस तरह निकालते हैं ये हमने देखा था। तो आज के इस वीडियो में हम इंटीग्रल ऑफ the form में टाइप सेकंड देखने वाले हैं, जिसमें अगर न्यूमरेटर वन और डिनोमिनेटर में एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन प्रेजेंट हो और जो नॉन फैक्टराइजेबल हो, यानी कि जिसके हम फैक्टर नहीं निकाल सकते हो, या फिर न्यूमरेटर वन और डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट में अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो तो उसका integration किस तरह निकालना है ये हमें आज के इस वीडियो में देखना है। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर हमें दिया गया इंटीग्रल इस फॉर्म में हो, यानी कि integration of one divided by a x square plus b x plus c into d x इस फॉर्म में हो या फिर इस फॉर्म में हो, यानी कि ये न्यूमरेटर वन और डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्क्वायर रूट में हो, तो यहाँ पे हमें क्या करना है। और यहाँ पे एक कंडीशन है दोस्तों कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होना चाहिए, नॉन फैक्टराइजेबल होना चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पे ये फैक्टराइजेबल हो जाएगा तो इसका integration हम by using integration by partial fraction इस मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि हम आने वाले वीडियो में देखने वाले हैं। तो यहाँ पे हम क्या कंसिडर करेंगे कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नॉन फैक्टराइजेबल है। ओके, तो यहाँ पे अगर इस इंटीग्रल इस फॉर्म में हो तो हमें यहाँ पे क्या क्या प्रोसीजर करनी है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, देखिए फर्स्ट स्टेप है make coefficient of x square, यानी कि ये एक्स स्क्वायर वाली जो टर्म हमें दिखाई दे रही है फर्स्ट टर्म, तो इस टर्म को हमें क्या करना है, make coefficient of x square, यानी कि इसका कोएफिशिएंट आइदर वन और minus one by taking out a common. तो हमें यहाँ पे ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया है ये इक्वेशन या फिर ये स्क्वायर रूट में हो, तो इसमें जो एक्स स्क्वायर वाली जो टर्म है, यानी कि वेरिएबल का स्क्वायर वाली जो टर्म है, तो उसका कोएफिशिएंट हमें या तो वन करना है या फिर माइनस वन करना है by taking out a common, यानी कि यहाँ पे जो ये इसका कोएफिशिएंट है वो हमें कॉमन लेना है और उसे आ, उसका कोएफिशिएंट हमें यहाँ पे क्या करना है, वन करना है। ओके, तो ये फर्स्ट स्टेप है। फिर उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, देखिए second step, add and subtract third term in denominator. तो यहाँ पे थर्ड टर्म कैलकुलेट करना है और वो ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है इन डिनोमिनेटर में। ओके, तो यहाँ पे थर्ड टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए third term equal to formula होता है in bracket one by two into coefficient of x, यानी कि ये जो मिडल टर्म है बी एक्स, तो यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट बी है, यहाँ पे भी क्या है बी है, तो ये कोएफिशिएंट ऑफ एक्स है, तो coefficient of x into one by two करके उस ब्रैकेट का स्क्वायर हमें यहाँ पे करना है, तो हमें मिलेगा थर्ड टर्म। और जो थर्ड टर्म हमें मिली है वो थर्ड टर्म हमें यहाँ पे इस डिनोमिनेटर में ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। ओके, और ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे तीसरी स्टेप क्या क्या करनी है, देखिए this simplifies to integration of d x divided by x square plus और माइनस ए स्क्वायर और integration of d x divided by square root of x square plus और माइनस ए स्क्वायर। तो हमें यहाँ पे third term add and subtract करके उस इंटीग्रल को हमें इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है या फिर इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, यानी कि न्यूमरेटर वन और डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर प्लस और माइनस ए स्क्वायर, यानी कि वेरिएबल का स्क्वायर प्लस कांस्टेंट का स्क्वायर, यानी कि दोनों टर्म हमें स्क्वायर में कन्वर्ट करने हैं ताकि ये फॉर्मूले हम यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस फॉर्म में कन्वर्ट करके हमें यहाँ पे क्या करने हैं, एंड यूज़ फॉर्मूले, तो हमें यहाँ पे integration के फॉर्मूले आगे इस्तेमाल करने हैं। तो ये तीन स्टेप हमें यहाँ पे इस फॉर्म के लिए करने हैं। तो फर्स्ट स्टेप क्या है दोस्तों, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट हमें आइदर वन और माइनस वन में कन्वर्ट करना है by taking out a common. जो भी वहाँ पे कोएफिशिएंट होगा वन को छोड़ के तो वो हमें कॉमन लेना है, और अगर ऑलरेडी वन है तो हमें यहाँ पे फर्स्ट स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, फिर उसके बाद second step, add and subtract third term in denominator. तो थर्ड डिनोमिनेटर में third term add and subtract करना है, जिसके लिए हमें यहाँ पे फार्मूला दिया गया है थर्ड टर्म इक्वल टू होता है one by two into coefficient of x bracket का स्क्वायर। ओके, फिर उसके बाद ये third term add and subtract करने के बाद उस इंटीग्रेंड को हमें यहाँ पे सिंप्लीफाई करना है और उसे इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है या फिर इस फॉर्म में, ताकि हम आगे integration के फॉर्मूले यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो ये तीन स्टेप हमें इस फॉर्म के लिए यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे हमें ये तीन स्टेप कब करना है तो फिर से एक बार मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इंटी इंटीग्रल किस फॉर्म में होना चाहिए, न्यूमरेटर में वैल्यू वन होनी चाहिए इंटीग्रेंड में और डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और जो कि नॉन फैक्टराइजेबल होना चाहिए। ओके, अगर वो फैक्टराइजेबल हो जाता है, उसके फैक्टर अगर हमें निकालना आ सकता है, तो हम उसके लिए integration बाय पार्शियल फ्रैक्शन की मेथड यूज़ कर सकते हैं, जो हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो देखते हैं इस इंटीग्रल ऑफ the form के एग्जाम्पल। तो शुरुआत करते हैं। फर्स्ट देखिए दोस्तों, फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है, evaluate integration of one divided by two into x square plus three x plus one into d x. तो ये है फर्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर वन है और डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, और अगर हम इसके फैक्टर निकालें तो हमें यहाँ पे समझ में आएगा कि ये नॉन फैक्टराइजेबल है, हम इसके फैक्टर नहीं निकाल सकते, इसको हम फैक्टराइज नहीं कर सकते। ओके, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंटीग्रल ऑफ the form इस मेथड का इस्तेमाल करेंगे। ओके, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए आंसर में first step let I equal to integration of one divided by two into x square plus three x plus one into d x. तो हम इस इंटीग्रल को I consider कर लेंगे और उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, जो हमने तीन स्टेप आपको अभी बताए हैं वो तीन स्टेप हमें यहाँ पे फॉलो करने हैं। तो देखिए फर्स्ट स्टेप क्या बताई मैंने आपको कि एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट हमें आइदर वन या फिर माइनस वन में कन्वर्ट करना है। ओके, तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, टू है। तो जो भी यहाँ पे कोएफिशिएंट है वो कोएफिशिएंट वो वैल्यू हमें यहाँ पे क्या करना है, कंप्लीट डिनोमिनेटर में से कॉमन लेना है ताकि वो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन में कन्वर्ट हो सके। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस डिनोमिनेटर से टू कॉमन लेना है और वो कॉमन लिया हुआ वन बाई टू हमें integration साइन के बाहर शिफ्ट कर देना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टू कॉमन अगर हम ले तो यहाँ पे ब्रैकेट में हमें क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ से अगर हम टू कॉमन ले तो यहाँ पे आ जाएगा three by two into x plus यहाँ से अगर हम टू ले तो हमें मिलेगा वन बाई टू, यानी कि प्लस वन बाई टू। और और वो जो वन बाई टू है कांस्टेंट वो हम क्या करेंगे, integration साइन के बाहर लिखेंगे। तो हमें मिलेगा नेक्स्ट स्टेप में equal to one by two into integration of one divided by x square plus three by two x plus one by two into d x. Okay, तो हमें यहाँ पे कॉमन निकालना है और उसे डायरेक्टली integration साइन के बाहर लिखना है। ओके, तो हम ये डायरेक्टली लिखेंगे स्टेप और ऐसा ही आपको आंसर में भी करना है। ओके, अब ये फर्स्ट स्टेप कंप्लीट होने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, सेकंड टर्म सेकंड स्टेप करनी है, जो क्या है थर्ड टर्म हमें डिनोमिनेटर में ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेंगे। अब यहाँ पे ये जो कैलकुलेशन है थर्ड टर्म का, ये कैलकुलेशन आप आंसर में लिख सकते हैं या फिर आपने नहीं लिखा तो भी चलेगा, डायरेक्टली आप उस वैल्यू को रफ में कैलकुलेट करके डिनोमिनेटर में ऐड कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे हम लिखेंगे third term equal to, formula क्या होता है, one by two into coefficient of x. देखिए यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, थ्री बाई टू है, तो यहाँ पे क्या होगा, three by two into one by two, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करना है। तो यहाँ पे क्या होगा, थ्री इंटू वन होगा three divided by two into two होगा फोर, यानी कि थ्री बाई फोर ब्रैकेट का स्क्वायर होगा और इसका स्क्वायर होगा नाइन बाई सिक्सटीन। तो ये आएगी थर्ड टर्म और ये थर्ड टर्म हमें डिनोमिनेटर में ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो देखिए नेक्स्ट स्टेप में हम किस तरह करेंगे।
तो यहाँ पे third term add and subtract करने के दो तरीके हैं जो कि किस पर डिपेंडेंट है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट यहाँ पे वन है क्या माइनस वन है, उस पर ये दो तरीके यहाँ पे डिपेंडेंट है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन है तो यहाँ पे देखेंगे हम किस तरह ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में ये one by two constant as it is, फिर integration sign as it is, numerator one as it is, divided by यहाँ पे देखिए ये जो फर्स्ट टर्म है एक्स स्क्वायर इसे हम एज it is लिखेंगे। फिर उसके बाद जो एक्स वेरिएबल वाली टर्म है यानी थ्री बाई टू एक्स, ये वैल्यू, ये सेकंड टर्म भी हम यहाँ पे क्या करेंगे एज it is रखेंगे। फिर उसके बाद हमें यहाँ पे थर्ड टर्म ऐड करना है यानी कि प्लस नाइन बाई सिक्सटीन, और यहाँ पे जो कांस्टेंट वैल्यू थी ये वैल्यू हमें इसके बाद लिखना है। तो थर्ड टर्म पहले ऐड करना है, फिर उसके बाद ये यहाँ का कांस्टेंट, और उसके बाद हमें थर्ड टर्म माइनस करना है। ओके, तो यहाँ पे ऐड करना है और यहाँ पे माइनस करना है। तो देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाली टर्म, फिर एक्स वाली टर्म, फिर उसके बाद थर्ड टर्म ऐड करना है, फिर उसके बाद यहाँ का कांस्टेंट लेना है और उसके बाद थर्ड टर्म माइनस करना है, और ये into d x as it is. अब इसके बाद हमें यहाँ पे इस डिनोमिनेटर के दो ग्रुप बनाना है, जिसमें हमें फर्स्ट ग्रुप कौन सा बनाना है, तो ये जो पहले तीन टर्म हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं इनका एक ग्रुप और ये बाकी बचे दो वैल्यू का एक ग्रुप, और इनको इन दोनों ग्रुप को हमें स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। तो किस तरह करना है देखिए, ये equal to one by two as it is, integration sign as it is, numerator one as it is. फिर देखिए डिनोमिनेटर में क्या करना है, अब ये जो फर्स्ट ग्रुप है x square plus three by two x plus nine by sixteen, इसको हमें स्क्वायर में किस तरह लिखना है, तो हमें ब्रैकेट में क्या करना है, देखिए इन ब्रैकेट ये जो फर्स्ट टर्म है एक्स स्क्वायर इसका स्क्वायर रूट लेना है यानी कि एक्स, फिर यहाँ पे मिडल टर्म का लेना है साइन यानी कि प्लस साइन, और ये जो थर्ड टर्म है यहाँ पे नाइन बाई सिक्सटीन इसका हमें स्क्वायर रूट लेना है थ्री बाई फोर, और ब्रैकेट क्लोज करके हमें इसका स्क्वायर लिख देना है। ओके, देखिए यहाँ पे मैं फिर से बताता हूँ ब्रैकेट में क्या करना है। ब्रैकेट में हमें लिखना है फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट होगा एक्स, फिर मिडल टर्म का साइन यानी कि यहाँ पे प्लस साइन, और ये थर्ड टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि नाइन बाई सिक्सटीन का square root three by four, और ब्रैकेट क्लोज करके इसका स्क्वायर करना है। अब देखिए अगर हम इस ब्रैकेट का एक्सपेंशन करें by using formula a plus b bracket square, तो हमें यहाँ पे ये तीनों वैल्यू मिलेगी यानी कि x square plus three by two x plus nine by sixteen. Okay, अब उसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, ये जो सेकंड ग्रुप है यानी कि plus one by two minus nine by sixteen, इसका हमें एल सी एम निकालना है। एल सी एम निकालने के बाद जो वैल्यू मिलेगी उसको भी हमें यहाँ पे स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। तो हम यहाँ पे पहले एल सी एम निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करके हमें यहाँ पे एल सी एम निकालना है, तो क्या होगा यहाँ पे देखिए वन इंटू सिक्सटीन होगा sixteen minus nine into two होगा एटीन, यानी कि सिक्सटीन माइनस एटीन यहाँ पे हो जाएगा माइनस टू, फिर डिवाइडेड बाय दोनों के डिनोमिनेटर का प्रोडक्ट यानी कि टू इंटू सिक्सटीन होगा थर्टी टू, और यहाँ पे इंटू ये d x as it is. Next step में हम इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में हमें मिलेगा equal to one by two into integration one divided by, यहाँ पे देखिए ये first bracket as it is, यानी कि in bracket x plus three by four bracket का स्क्वायर एज it is, फिर minus sign as it is. अब देखिए यहाँ पे टू और थर्टी टू इन दोनों को अगर हम टू से डिवाइड करें तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा वन बाई सिक्सटीन, और उसको अगर हम स्क्वायर में लिखें तो यहाँ पे क्या होगा वन बाई फोर का स्क्वायर, ये क्योंकि वन बाई फोर का स्क्वायर वन बाई सिक्सटीन होता है। ओके, तो यहाँ पे हमें कैलकुलेट करके उसे डायरेक्टली स्क्वायर में कन्वर्ट कर देना है और यहाँ पे into d x as it is. Okay, अब ये जो हमें इंटीग्रेंड मिल रहा है ये इंटीग्रेंड किस फॉर्म में है, वन डिवाइडेड बाय, देखिए यहाँ पे ये जो फर्स्ट ब्रैकेट है इसमें यक्स वेरिएबल प्रेजेंट है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे इस ब्रैकेट को वेरिएबल कंसिडर करेंगे यक्स, और इस ये जो वैल्यू है ये क्या है कांस्टेंट है, तो यहाँ पे हम इसे ए कंसिडर करेंगे। तो ये किस फॉर्म में होगा one by x square minus a square. Okay, और जिसका और उसका integration का फॉर्मूला हम जानते हैं, तो क्या होता है formula, using integration of one by x square minus a square d x equal to value क्या होती है one by two a into log of mod of x minus a divided by x plus a mod close plus constant c. तो ये होता है फार्मूला। तो इसकी मदद से हम यहाँ पे क्या करेंगे, integration कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे हमें x की जगह पे लेना है ये ब्रैकेट और a की जगह पे लेना है ये ब्रैकेट। ओके, तो हम फार्मूला यूज़ कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या होगा I equal to ये पहले का constant one by two as it is into यहाँ पे क्या है वन बाई टू ए है, तो यहाँ पे होगा one divided by two into a की value one by four bracket में हम लिखेंगे into log of mod of x minus a, यानी कि ये फर्स्ट ब्रैकेट माइनस ये second bracket x plus three by four minus one by four. X की वैल्यू क्या है x plus three by four है। ओके, इस ब्रैकेट को हमें x consider करना है क्योंकि इस ब्रैकेट में x variable है। ओके, तो यहाँ पे हम x की वैल्यू लेंगे x plus three by four और a यानी कि वन बाय फोर, तो यहाँ पे x plus three by four minus one by four divided by x plus a यानी कि x plus three by four plus one by four mod close plus constant c. तो ये हमने फार्मूला यहाँ पे इस्तेमाल किया है। अब इसके बाद हमें इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेना है। तो क्या होगा देखिए नेक्स्ट स्टेप में हमें क्या मिलेगा, इस कांस्टेंट को हम पहले सिंप्लीफाई कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ये जो डिनोमिनेटर में वन बाय फोर है इसका हमें अगर इसका रेसिप्रोकल हमें करना है स्टार्टिंग में, तो यहाँ पे क्या होगा फोर बाय वन होगा। ओके, और यहाँ पे डिनोमिनेटर में टू इंटू टू क्या होगा फोर होगा, तो यहाँ पे फोर बाय फोर क्या होगा कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा वन। तो यहाँ पे वन लिखने की ज़रूरत नहीं है, हम उसे निगलेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हम डायरेक्टली लिखेंगे लॉग ऑफ मॉड ऑफ, अब देखिए यहाँ पे इस मॉड में क्या करना है, तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में हमें एल सी एम लेना है और उसे सिंप्लीफाई करना है। तो यहाँ पे एल सी एम लेते समय सेकंड और थर्ड टर्म में डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई किस तरह करना है, सिर्फ यहाँ पे फर्स्ट टर्म का न्यूमरेटर और सेकंड टर्म का डिनोमिनेटर, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे क्या होगा, फोर एक्स प्लस यहाँ पे सेकंड टर्म का न्यूमरेटर, फिर माइनस साइन लिख के थर्ड टर्म का न्यूमरेटर डिवाइडेड बाय ये डिनोमिनेटर हमें यहाँ पे लिख देना है, यानी कि डिवाइडेड बाय फोर। क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, एल सी एम निकालते समय इन दोनों की पहले एडिशन होगी, यानी कि यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है तो यहाँ पे इन दोनों का एल सी एम पहले निकलेगा और उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई होगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डायरेक्टली यहाँ पे इस तरह ले रहे हैं तो यहाँ पे इस तरह होगा। ओके, तो डिवाइडेड बाय यहाँ पे डिनोमिनेटर में देखिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, उसी तरह से होगा, सेकंड और थर्ड टर्म का डिनोमिनेटर सेम है तो यहाँ पे हम सिर्फ क्या करेंगे, फर्स्ट टर्म का न्यूमरेटर और सेकंड टर्म का डिनोमिनेटर, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि फोर इंटू एक्स होगा फोर एक्स प्लस यहाँ पे सेकंड टर्म का न्यूमरेटर प्लस थ्री, फिर यहाँ पे प्लस वन थर्ड टर्म का न्यूमरेटर और डिवाइडेड बाय यहाँ पे ये denominator four as it is, क्योंकि इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो फोर ही डिनोमिनेटर रहेगा। अब देखिए मॉड क्लोज और plus constant c as it is. अब इसके बाद यहाँ पे क्या होगा, इस मॉड में ये फोर और ये फोर कैंसिल हो जाएगा। ओके, ये फोर फोर कैंसिल, तो यहाँ पे हमें नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलेगा, log of mod of four x, यहाँ पे देखिए थ्री माइनस वन होगा प्लस टू, फिर डिवाइडेड बाय ये four x as it is, फिर यहाँ पे देखिए थ्री प्लस वन ये हो जाएगा प्लस फोर, फिर mod close plus constant c। अब उसके बाद लास्ट स्टेप में क्या होगा, लास्ट स्टेप में हम यहाँ पे क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से हम टू कॉमन ले सकते हैं, और अगर हमने टू कॉमन लिया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से और कैंसिल कर दिया तो हमें आंसर फाइनली क्या मिलेगा, I equal to log of two x plus one divided by two x plus two mod close plus constant c। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो इस तरह से हमें इस इंटीग्रल का integration कैलकुलेट करना है। तो ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद हम देखेंगे सेकंड क्वेश्चन। देखिए दोस्तों सेकंड क्वेश्चन क्या है, evaluate integration of one divided by x square plus four x plus nine into d x. तो ये है क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर वन है और यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, और अगर हम इसको फैक्टराइज करने की कोशिश करें तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए नाइन इंटू एक्स स्क्वायर के फैक्टर हम निकाल सकते हैं क्या, जिसकी एडिशन या सब्सट्रैक्शन फोर एक्स आती हो। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें कोई फैक्टर नहीं मिलेंगे, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, थर्ड टर्म की मेथड इस्तेमाल करेंगे। ओके, तो आंसर में हम लिखेंगे let I equal to integration one divided by x square plus four x plus nine into d x. अब यहाँ पे न्यूम एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ऑलरेडी वन है तो यहाँ पे हमें फर्स्ट स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली थर्ड टर्म कैलकुलेट करके हमें ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना होगा, यानी कि सेकंड स्टेप करनी है। तो हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेंगे third term. Third term equal to in bracket one by two into coefficient of x यानी कि फोर, ब्रैकेट क्लोज ब्रैकेट का स्क्वायर। यहाँ पे देखिए अब मल्टीप्लिकेशन करना है। यहाँ पे अगर हम फोर को टू से डिवाइड करें तो आंसर आएगा टू और टू का स्क्वायर होगा फोर। ओके, यानी कि थर्ड टर्म आएगी फोर। अब ये वैल्यू हमें इस डिनोमिनेटर में ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने जैसे कि बताया एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट अगर वन हो तो किस तरह ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन है तो यहाँ पे हमें पहले एग्जाम्पल जैसा ही third term add and subtract करना है। तो देखिए यहाँ पे I equal to integration one divided by, तो देखिए ऐड एंड सब्सट्रैक्ट किस तरह करना है। पहले ये एक्स वेरिएबल वाले दो दोनों टर्म हम यहाँ पे एज it is रखेंगे, x square plus four x, फिर उसके बाद थर्ड टर्म ऐड करना है, फिर उसके बाद ये कांस्टेंट प्लस नाइन और उसके बाद ये थर्ड टर्म माइनस करना है। तो इस तरह आएगा denominator x square plus four x plus four plus nine minus four और ये into d x as it is. देखिए मैं फिर से बताता हूँ, ये x square plus four x ये दोनों एक्स वेरिएबल वाले टर्म एज it is रहेंगे, फिर उसके बाद थर्ड टर्म ऐड करना है, फिर ये कांस्टेंट लेना है प्लस नाइन और उसके बाद थर्ड टर्म माइनस करना है यानी कि minus four into d x. कब करना है ऐसा? जब यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट वन हो तब। ओके, और अगर माइनस हो माइनस वन हो तो क्या करना है वो हम नेक्स्ट एग्जाम्पल में देखने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे हमें इस तरह मिलेगा डिनोमिनेटर। अब अब इसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, डिनोमिनेटर में हमें दो ग्रुप बना के उन दोनों को स्क्वायर में लिखना है। तो यहाँ पे हम किस तरह करेंगे देखिए, equal to integration of one divided by, यहाँ पे देखिए x square plus four x plus four, ये तीनों एज it is रहेंगे टर्म। फिर उसके बाद इन दोनों को हम सिंप्लीफाई कर लेंगे, नाइन माइनस फोर हो जाएगा प्लस फाइव। ओके, और ये into d x as it is. अब इसके बाद हमें यहाँ पे दो ग्रुप बनाने हैं, तो यहाँ पे x square plus four x plus four इन तीनों का एक ग्रुप और इस फाइव का इस फाइव वाले टर्म का एक ग्रुप, और इन दोनों को हमें स्क्वायर में लिखना है। तो किस तरह लिखेंगे देखिए, equal to integration sign as it is, फिर यहाँ पे देखिए वन डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में किस तरह लिखना है, यहाँ पे फर्स्ट ग्रुप क्या है x square plus four x plus four, तो इसको हमें स्क्वायर में किस तरह लिखना है, इन ब्रैकेट में हमें लिखना है फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट एक्स, फिर मिडल टर्म का साइन यानी कि प्लस साइन, और ये तीसरी टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि फोर का स्क्वायर रूट टू, और ब्रैकेट क्लोज करके स्क्वायर लिख देना है। ओके, फिर उसके बाद देखिए ये plus sign as it is है यहाँ पे, और हम इस फाइव को स्क्वायर में किस तरह लिख सकते हैं, रूट फाइव ब्रैकेट का स्क्वायर। ओके, हम इसे डायरेक्टली लिखेंगे।
क्योंकि ये सिंपल फॉर्म में है, और ये into d x as it is. Okay, अभी यहाँ पे जो इंटीग्रेंड हमें मिल रहा है तो ये किस फॉर्म में है, one divided by x square plus a square d x. Okay, तो इस फॉर्म में है, तो हम यहाँ पे फार्मूला इस्तेमाल करेंगे ये using integration of one divided by x square plus a square d x equal to, इसकी वैल्यू क्या होती है one by a into tan inverse of x divided by a bracket close plus constant c. तो ये होती है इस integration की वैल्यू। तो यहाँ पे हमें x की जगह पे लेना है x plus two और a की जगह पे लेना है रूट फाइव। अब यहाँ पे x की जगह पे x plus two क्यों लेना है, क्योंकि इस ब्रैकेट में x variable है, इसलिए हम यहाँ इस ब्रैकेट को x consider करेंगे और इस वैल्यू को कांस्टेंट a। Okay, तो यहाँ पे हम फार्मूला इस्तेमाल कर लेते हैं। तो देखिए आंसर क्या आएगा, I equal to क्या है वैल्यू वन बाय ए, तो यहाँ पे होगा one divided by root five into tan inverse of यहाँ पे क्या है x by ए, तो यहाँ पे x यानी कि क्या है x plus two है, तो हम लिखेंगे x plus two divided by a यानी कि root five bracket close plus constant c, और यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, क्योंकि हम इसे आगे सिंप्लीफाई नहीं कर सकते। ओके, तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर हमें निकालना है by using third term method. इस मेथड को हम क्या कहते हैं, थर्ड टर्म मेथड भी कह सकते हैं या फिर integral of the form. Okay, तो इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट देखेंगे next question, evaluate integration of sec square x divided by three into tan square x minus two into tan x minus five into d x.
इसके बाद क्वेश्चन।
तो ये है क्वेश्चन। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, तो यहाँ पे हमें डिनोमिनेटर में tan x ये टर्म दिखाई दे रही है और उसका डेरिवेटिव क्या होता है सेक्स स्क्वायर एक्स, जो कि इस न्यूमरेटर में प्रेजेंट है। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, सबसे पहले सब्स्टिट्यूशन करना होगा और सब्स्टिट्यूशन मेथड के बाद जो हमें इंटीग्रेंड मिलेगा उसको हमें यहाँ पे थर्ड टर्म इस मेथड से सिंप्लीफाई करना होगा। तो देखिए यहाँ पे आंसर में let I equal to integration of sec square x divided by three into tan square x minus two into tan x minus five into ये d x as it is. अब यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूशन कर देते हैं, put tan x equal to t. अब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रिस्पेक्ट टू x, तो लिखेंगे differentiate with respect to x. अब डेरिवेटिव tan x का डेरिवेटिव होगा sec square x into d x equal to d t. अब ये दोनों वैल्यू हम इस इंटीग्रल में सब्स्टिट्यूट करें तो हमें इंटीग्रल मिलेगा I equal to integration of, यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर क्या है sec square x d x, तो इसे हम लिख सकते हैं डी टी, इसे हम साइड में लिखेंगे तो यहाँ पे न्यूमरेटर हो जाएगा वन। ओके, divided by denominator में क्या होगा, थ्री इंटू यहाँ पे है टेन स्क्वायर एक्स, तो यहाँ पे होगा थ्री इंटू टी स्क्वायर, फिर माइनस टू इंटू क्या है टेन एक्स है तो माइनस टू टी होगा, फिर आगे माइनस फाइव। ओके, तो ये मिलेगा इंटीग्रल। अब यहाँ पे ये जो डिनोमिनेटर हमें मिल रहा है ये क्या है दोस्तों, a x square plus b x plus c इस फॉर्म में है। यहाँ पे ये जो डिनोमिनेटर है यानी कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये नॉन फैक्टराइजेबल है, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, थर्ड टर्म की मेथड यूज़ करनी होगी, जिसके लिए हमें यहाँ पे तीन स्टेप फॉलो करने हैं। पहली स्टेप क्या करनी है, यहाँ पे टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट हमें वन में कन्वर्ट करना है, तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, इस कंप्लीट डिनोमिनेटर से हमें ये थ्री कॉमन लेना होगा। तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, थ्री इंटू ब्रैकेट में क्या बचेगा, टी स्क्वायर माइनस यहाँ पे आएगा टू बाई थ्री टी, फिर यहाँ पे माइनस फाइव बाई थ्री, और जो हमने थ्री कॉमन निकाला है उसे हम क्या करेंगे, integration साइन के बाहर शिफ्ट करेंगे, तो वो क्या होगा वन बाई थ्री कांस्टेंट बाहर जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हमें नेक्स्ट स्टेप में मिलेगा equal to one by three constant, फिर integration साइन, फिर यहाँ पे numerator one as it is, फिर डिनोमिनेटर में क्या होगा t square minus two by three t minus five by three. Okay, और ये into d t as it is. अब इसके बाद हमें यहाँ पे सेकंड स्टेप करनी है थर्ड टर्म में कि जो हमें क्या करना है, थर्ड टर्म कैलकुलेट कर लेना है और डिनोमिनेटर में ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डायरेक्टली थर्ड टर्म यहाँ पे ले लेंगे। तो देखिए यहाँ पे थर्ड टर्म क्या आएगी, वन बाई टू इंटू ये माइनस टू बाई थ्री अगर हम करें तो हमें क्या मिलेगा, उसका answer minus one by three, और उसका स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, वन बाई नाइन होगा। ओके, तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे ये कैलकुलेशन लिख सकते हैं या फिर आपने रफ में किया और डायरेक्टली यहाँ पे ऐड एंड सब्सट्रैक्ट किया तो भी चलेगा। ओके, तो हमने यहाँ पे रफ में किया है और डायरेक्ट यहाँ पे हम लेने वाले हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे इक्वल टू ये one by three constant as it is, फिर integration का sign as it is, numerator one divided by denominator में देखिए ऐड एंड सब्सट्रैक्शन किस तरह करना है। तो यहाँ पे टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट प्लस वन है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये पहले दोनों टर्म एज it is रखना है, फिर उसके बाद थर्ड टर्म ऐड करना है, फिर ये कांस्टेंट लेना है माइनस फाइव बाई थ्री, और उसके बाद थर्ड टर्म माइनस करना है। ओके, इस तरह से ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। अब इसके बाद हमें यहाँ पे क्या करने हैं, दो ग्रुप बनाने हैं। तो पहले तीन टर्म का एक ग्रुप बनाएंगे और दूसरे दो टर्म का एक ग्रुप, और इन दोनों टर्म को हमें क्या करना है, स्क्वायर में लिखना है। तो देखिए नेक्स्ट स्टेप में हम इसे किस तरह लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने रीज़न में थर्ड टर्म का कैलकुलेशन लिखा है, अगर आप चाहे तो लिख सकते हैं या फिर आपने नहीं लिखा तो भी चलेगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, I equal to ये one by three constant as it is, फिर integration sign as it is, one divided by denominator में देखिए पहले तीन टर्म को हम स्क्वायर में किस तरह लिखेंगे, इन ब्रैकेट में फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि टी, सेकंड टर्म का साइन यानी कि माइनस और ये तीसरे टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि वन बाई थ्री और ब्रैकेट लिख के उसका स्क्वायर लिख देंगे। ओके, तो इस तरह ये स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप चाहे तो आंसर वेरीफाई कर सकते हैं ये आपका करेक्ट है या नहीं। अगर इसका एक्सपांशन करके देखें तो हमें यही तीनों टर्म मिलने चाहिए। ओके, तो यहाँ पे आ रहे हैं। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे इन दोनों का कैलकुलेशन हमें कर लेना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों में से माइनस साइन कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में मिलेगा five by three plus one by nine. Okay, और ये into d t as it is. अब नेक्स्ट स्टेप में देखिए equal to one by three as it is, फिर integration sign as it is, one divided by ये फर्स्ट टर्म, ये जो स्क्वायर वाली टर्म है इसे हम एज it is रखेंगे। इस ब्रैकेट को हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं। यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके एल सी एम निकाल लेंगे। नाइन इंटू फाइव होगा फोर्टी फाइव प्लस यहाँ पे थ्री इंटू वन होगा थ्री, यानी कि फोर्टी फाइव प्लस थ्री होगा फोर्टी एट और divided by three into nine यानी कि ट्वेंटी सेवन। ओके, यानी कि आंसर आएगा minus forty eight by twenty seven. और अगर नेक्स्ट स्टेप में हम इसे सिंप्लीफाई करें यानी कि अगर हम इसे थ्री से डिवाइड करें दोनों को तो यहाँ पे क्या आएगा, देखिए अगर हम इसे थ्री से डिवाइड करें तो हमें यहाँ पे मिलेगा एट सिक्सटीन डिवाइडेड बाय नाइन हमें मिलेगा। और जिसे हम स्क्वायर में अगर कन्वर्ट करें तो हमें यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलेगा, देखिए इक्वल टू ये one by three constant as it is, फिर integration में ये one as it is numerator, फिर डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में ये first term as it is, फिर minus sign as it is. तो यहाँ पे ये कैलकुलेशन क्या क्या मिल रहा है हमें सिक्सटीन डिवाइडेड बाय नाइन, जिसे हम स्क्वायर में लिखे तो हमें क्या मिलेगा फोर बाई थ्री ब्रैकेट का स्क्वायर। ओके, और ये into d t as it is. अब यहाँ पे ये डिनोमिनेटर के दोनों टर्म स्क्वायर में कन्वर्ट हो चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे इस फर्स्ट ब्रैकेट में टी वेरिएबल है और इस टर्म में कंप्लीट कांस्टेंट वैल्यू है, तो ये किस फॉर्म में है, integration of one divided by x square minus a square into d x इस फॉर्म में है। तो इसके लिए हम फार्मूला जानते हैं, तो क्या होता है फार्मूला हम देखेंगे, using integration of one divided by x square minus a square d x, इसकी वैल्यू क्या होती है one divided by two a into log of mod of x minus a divided by x plus a mod close plus constant c. तो ये होता है फार्मूला इसके लिए। तो इस फार्मूला में हम क्या करेंगे, x के जगह पे लेंगे ये फर्स्ट ब्रैकेट यानी कि t minus one by three और a की जगह पे लेंगे फोर बाई थ्री। तो नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेंगे। तो देखिए ये फार्मूला हम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में हमें यहाँ पे कैलकुलेशन करने के बाद क्या मिलेगा, देखिए equal to one by three पहले का कांस्टेंट एज it is, फिर यहाँ पे क्या है वन बाई टू ए है तो यहाँ पे होगा one by two into a की value four by three into log of mod of यहाँ पे क्या है x minus ए है, तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या है t minus one by three minus a की value four by three divided by यहाँ पे क्या था x plus ए है तो यहाँ पे होगा t minus one by three ये x की वैल्यू plus यहाँ पे ए की value four by three mod close plus c। तो हमने यहाँ पे सिर्फ फार्मूला इस्तेमाल किया है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो देखिए कैलकुलेशन किस तरह होगा। अब यहाँ पे ये फोर बाई थ्री का रेसिप्रोकल अगर हम करें तो यहाँ पे क्या होगा, थ्री बाई फोर होगा। ओके, तो यहाँ पे न्यूमरेटर में ये थ्री शिफ्ट होगा, फिर यहाँ का थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या बचेगा, टू इंटू फोर, जिसकी वैल्यू क्या आएगी वन सॉरी एट आएगी और न्यूमरेटर वन रहेगा। तो नेक्स्ट स्टेप में हमें मिलेगा equal to one by eight into log of mod of. अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे हमें सिंपली न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में एल सी एम निकालना है। तो यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर में सेकंड टर्म और थर्ड टर्म का डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे सिंपली हमें क्या करना है, फर्स्ट और सेकंड फर्स्ट टर्म का न्यूमरेटर और सेकंड टर्म का डिनोमिनेटर, इन दोनों का ही क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, थ्री इंटू टी होगा थ्री टी माइनस यहाँ पे ये सेकंड और थर्ड टर्म का न्यूमरेटर एज it is रहेगा माइनस वन माइनस फोर और ये डिवाइडेड बाय यहाँ पे ये denominator three as it is. Okay, ये जो डिवाइडेड बाय थ्री है इन तीनों को डिवाइड में है। ओके, तो यहाँ पे हमने इसे साइड में लिखा है। फिर डिनोमिनेटर में उसी तरह से हमें एल सी एम निकालना है। यहाँ पे क्या होगा, three t minus one plus four, ये न्यूमरेटर आएगा, फिर डिवाइडेड बाय थ्री। ओके, अब यहाँ पे ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डिवाइडेड बाय थ्री कैंसिल हो जाएगा, three three cancel, mod close और प्लस कांस्टेंट सी। अब नेक्स्ट स्टेप में हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, देखिए थ्री कैंसिल होने के बाद इक्वल टू ये one by eight constant as it is, फिर यहाँ पे ये लॉग एज it is. अब मॉड में देखिए ये three t as it is, फिर यहाँ पे माइनस वन माइनस फोर, इन दोनों की एडिशन होगी माइनस फाइव, फिर डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर में क्या होगा three t as it is, फिर यहाँ पे प्लस फोर माइनस वन, इनकी एडिशन होगी plus three. Okay, mod close, फिर plus constant c as it is. और फाइनली इस आंसर में हम क्या करेंगे, t की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूशन किया है। ओके, तो यहाँ पे फाइनल आंसर आएगा I equal to one by eight into log of mod of three into tan x minus five divided by three into tan x plus three mod close plus constant c। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। ओके, तो थर्ड टर्म का यूज़ करके हमें यहाँ पे इसका integration निकालना है इस तरह से। ओके, तो इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसके बाद देखेंगे दोस्तों आज का last question, evaluate integration of one divided by square root of sixteen minus six x minus x square into d x. तो ये है क्वेश्चन। तो यहाँ पे ये जो डिनोमिनेटर में इक्वेशन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ये स्क्वायर रूट में है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट माइनस वन है। ओके, तो यहाँ पे हमें देखना है थर्ड टर्म की मेथड किस तरह इस्तेमाल करनी है, थर्ड टर्म किस तरह से ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो आंसर में हम लिखेंगे let I equal to integration of one divided by square root of sixteen minus six x minus x square into d x. अब ये जो इंटीग्रल है इसे हमने I consider किया है। अब देखिए यहाँ पे ये स्क्वायर रूट में जो इक्वेशन है तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ऑलरेडी माइनस वन है, तो यहाँ पे हमें फर्स्ट स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। और जब भी स्क्वायर रूट में आए तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, उसे फैक्टराइज करने की कोशिश हमें करनी ही नहीं है, डायरेक्टली हमें थर्ड टर्म की मेथड यूज़ करनी है। ओके, आगे हमें यहाँ पे क्या करना है, तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट माइनस वन है ऑलरेडी, तो यहाँ पे हमें डायरेक्टली थर्ड टर्म कैलकुलेट करना है। तो देखिए third term equal to formula है in bracket one by two into coefficient of x, यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ एक्स है यहाँ पे माइनस सिक्स ब्रैकेट का स्क्वायर। तो इसका कैलकुलेशन हमें कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए माइनस सिक्स को टू से डिवाइड करें तो हमें आंसर मिलेगा माइनस थ्री और उसका स्क्वायर, और यहाँ पे इसका स्क्वायर क्या होगा नाइन, तो यहाँ पे थर्ड टर्म आएगी नाइन। अब ये थर्ड टर्म हमें इस स्क्वायर रूट में ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट माइनस वन है, तो यहाँ पे देखना है कि हमें थर्ड टर्म किस तरह से ऐड एंड सब्सट्रैक्ट करना है। तो देख अब देखिए यहाँ पे इस स्क्वायर रूट में ये जो कांस्टेंट वैल्यू है ये कांस्टेंट हम एज it is रखेंगे, फिर उसके बाद हम यहाँ पे थर्ड टर्म ऐड करेंगे, फिर इसके बाद हम थर्ड टर्म सब्सट्रैक्ट कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे प्लस नाइन और उसके बाद माइनस नाइन और उसके बाद ये बचे वाले दो टर्म हमें इसके आगे लिखने हैं। तो इस तरह करना है third term add and subtract जब कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर ये माइनस हो तब, ओके माइनस वन हो तब। यहाँ पे कांस्टेंट पहले, फिर उसके बाद थर्ड टर्म ऐड करना है, फिर थर्ड टर्म माइनस करना है और उसके बाद ये एक्स वेरिएबल वाले दोनों टर्म लिखना है। ओके, और ये into d x as it is. अब इसके बाद हम जानते हैं हम क्या करते हैं, दो ग्रुप बनाते हैं और उन दोनों ग्रुप को स्क्वायर में कन्वर्ट करते हैं। तो हमें यहाँ पे किस तरह बनाने हैं दो ग्रुप, ये पहले जो दो वैल्यू है यानी कि कांस्टेंट वैल्यू प्लस यहाँ पे थर्ड टर्म, इन दोनों का एक ग्रुप और ये बाकी बचे तीनों का एक group, equal to integration of one divided by square root of, यहाँ पे ये पहले इन दोनों की एडिशन कर लेना है, सिक्सटीन प्लस नाइन ये होगा ट्वेंटी फाइव। फिर यहाँ पे ये बचे वाले तीनों में से हमें पहले माइनस साइन कॉमन लेना है, तो ब्रैकेट में हमें क्या मिलेगी value nine plus six x plus x square bracket close और ये into d x as it is. Okay, अब इसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, ये जो सेकंड ब्रैकेट हमें मिल रहा है यहाँ पे इसे हमें स्क्वायर में लिखना है और साथ ही साथ इस फर्स्ट वैल्यू को भी। ओके, तो हम नेक्स्ट स्टेप में लिखेंगे equal to integration sign as it is, फिर यहाँ पे numerator one as it is divided by denominator में देखिए स्क्वायर रूट ऑफ, यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव का स्क्वायर फिर यहाँ पे minus sign as it is. फिर यहाँ पे देखिए स्क्वायर में किस तरह कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ब्रैकेट में हमें पहले इस थर्ड टर्म यानी कि इस ब्रैकेट की जो थर्ड टर्म है उसका स्क्वायर रूट लेना है, यानी कि एक्स एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट एक्स, फिर मिडल टर्म का साइन और ये पहले टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि नाइन का स्क्वायर रूट थ्री और ब्रैकेट क्लोज करके स्क्वायर लिखना है। ओके, देखिए एक बार फिर से बताता हूँ मैं, ब्रैकेट में हमें यहाँ पे क्या लिख करना है, इस थर्ड टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट होगा एक्स, फिर मिडल टर्म का साइन यानी कि प्लस और इस पहले टर्म का स्क्वायर रूट यानी कि नाइन का square root three, bracket close, फिर यहाँ पे ब्रैकेट का स्क्वायर लिखना है। अब अगर हम इसका एक्सपांशन करें by using a plus b bracket square का फॉर्मूला, तो यहाँ पे हमें ये तीनों टर्म मिलेंगे, a into d x as it is. अब ये जो इंटीग्रेंड हमें मिल रहा है ये किस फॉर्म में है दोस्तों, integration of one divided by square root of a square minus x square d x. Okay, तो हम इसके लिए फार्मूला जानते हैं, वो फार्मूला हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे तो हमें आंसर क्या मिलेगा, देखिए using integration of one divided by square root of constant का स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर माइनस वेरिएबल का square into d x equal to value क्या होती है इसकी, sine inverse of x divided by a plus constant c. तो ये होता है इसका फॉर्मूला। और अगर हम ये फार्मूला यहाँ पे अप्लाई करें तो हमें आंसर क्या मिलेगा, देखिए तो हमें यहाँ पे आंसर मिलेगा I equal to sine inverse of in bracket x by a, यानी कि x की वैल्यू है यहाँ पे x plus three divided by a की वैल्यू यानी कि five bracket close plus constant c. तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। इस तरह से इसका आंसर हमें यहाँ पे निकालना है by using third term method. Okay, तो जब भी डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन स्क्वायर रूट में प्रेजेंट हो तब हमें डायरेक्टली थर्ड टर्म की मेथड यूज़ करनी है। ओके, तो इस तरह से इस मेथड का यूज़ करके हमें integration निकालना है। जब डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट डिनोमिनेटर में स्क्वायर रूट में अगर क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो या फिर डिनोमिनेटर में क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो और वहाँ पे कंडीशन क्या होनी चाहिए कि वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन नॉन फैक्टराइजेबल होना चाहिए और न्यूमरेटर की वैल्यू वन होनी चाहिए, तब ही हम इस मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके आगे के मेथड में भी हमें थर्ड टर्म के एग्जाम्पल देखने हैं, वहाँ पे भी थर्ड टर्म के एग्जाम्पल आने वाले ही है। ओके, तो आशा करता हूँ आपको ये चारों एग्जाम्पल समझ में आ गए होंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।